नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम है डौक्तर मीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि Cognitum Plus Tablet का उपयोगु किन कंडीशन्स में किया जाता है. Cognitum Plus Tablet को कैसे लेना चाहिए? और Cognitum Plus Tablet की वज़े से क्या Outside Effects हो सकते हैं? और यहां भी डिसकस करेंगे की Cognitam Plus टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए Cognitam Plus एक ब्रैंड नेम है Cognitam Plus टाबलेट के अंदर दो दवाओं का कॉंबिनेशन होता है कोगनिटेम प्लास टाबलेट के अंदर सॉल्ट कमपोजिशन सिटी कोलिन 500 mg और पिरासिता 800 mg होता है कोगनिटेम प्लास टाबलेट दिमाग में बलड के सर्कुलेशन को बढ़ावा देती है और दिमाग की नर्व सेल्स को स्वस्थ बनाय रखने में मदद करती है कोगनिटेम प्लास टाबलेट का उप्योग दिमाग की कार्य प्रणाली को बहतर बनाने के लिए किया जाता है कोगनेटेम प्लस टाबलेट का उप्योग सिर में कोई चोट लगने पर, अलजाइमर डिजीज होने पर, लकवा लगने पर, दिमाग की याददाश्ट कमजोर होने पर, डिप्रेशन होने पर और पाकिनसिन्स डिजीज होने पर कोगनेटेम प्लस टाबलेट का उप्योग किय पाकिनसन्स डिजीज होने पर हाथों या पैरों का अपने आप हिलना, हाथों या पैरों में कमपन होना, हाथों व पैरों की गती धीमी होना, खड़े होने में कठिनाई होना, शरीर का संतुलन बनाए रखने में परेशानी होना, चबाने, निगलने या बोलने में परेशानी होना और मास पेशियों में अकडन होना आधी लक्षन पारकिंसन्स डिजीज होने पर हो सकते हैं। इसके अलावा आखों में ग्लुकोमा होने पर भी डॉक्टर कोगनिटेम प्लस टाबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। कोगनिटेम प्लस टाबलेट आखों की रोशनी को भी बहतर बनाए रखने में मदद करती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में कोगनेटेम प्लस टाबलेट की वजह से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंद व्यक्तियों में कोगनेटेम प्लस टाबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं जैसे चक्कर आना, सिर्दर्ध होना, उल्टी आने का मन होना, शरीर में ठकान होना, नींद ना आना, दस्त होना, पेट में बेचैनी होना, पेट दर्ध होना, आखों में धुंधलापन होना, दिल की धरकन का कम या तेज होना, बलड प्रेशर कम होना और तवचा पर रैशेस होना आदी side effects Cognitam Plus Tablet की वज़ा से हो सकते हैं. अब हम discuss करेंगे कि Cognitam Plus Tablet को कैसे लेना recommended होता है. Cognitam Plus Tablet को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है. आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर Cognitam Plus Tablet को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं. Cognitam Plus Tablet की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको Cognitam Plus Tablet को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि Cognitam Plus Tablet को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए. यदि आपकी कोई सर्जरी होने वाली है, तो Cognitam Plus Tablet को सर्जरी से कम से कम दो सपताह प इसलिए इन कंडीशन्स में डॉक्तर की सला के बिना Cognitam Plus Tablet को नहीं लेना चाहिए. अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है कि Cognitam Plus Tablet प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुचाती है या नहीं. इसलिए ज्यादातर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Cognitam Plus Tablet को न लेने की ही सलाह देते हैं. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को Cognitam Plus Tablet को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए. वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कोगनिटेम प्लस टाबलेट से संबंधित कोई प्रश्ण है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं